हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं, वो है बंटवारा यानी कि पार्टीशन। यहाँ पर कुल पांच कंडीशन, पांच स्थितियां लेकर आए हैं। अगर पांचों स्थिति आप सही ढंग से समझ गए तो बिहार में जो भी जमीन का सर्वे हो रहा है ना, बंटवारा से संबंधित आपको किसी भी तरह का कंफ्यूजन नहीं रहेगा। एकदम सारी चीजें यहाँ पर स्पष्ट होने वाली है, इसीलिए आप इस वीडियो के अंत तक बने रहें। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपको जो है ना बंटवारा के कुछ कंडीशन को समझाने का प्रयास करूंगा। दोस्तों कई लोग ऐसे होंगे जिनका जमीन का अपना जो है ना लिखित बंटवारा नहीं होगा, लेकिन बंटवारा हुआ है मौखिक रूप से, और उसमें जो है जोत आबाद या फिर घर बना लिए हैं, ठीक है, दस साल से, बीस साल से, पचास साल से। मान के चलिए किसी व्यक्ति के पास तीन प्लॉट था, ठीक है, और तीनों प्लॉट का क्षेत्रफल बराबर था। सपोज कीजिए एक प्लॉट ये वाला था और एक प्लॉट ये वाला था, यहाँ पर दो प्लॉट हुआ, और एक प्लॉट मान लेते हैं ये वाला था, और लगभग तीनों का क्षेत्रफल बराबर था। किसी एक व्यक्ति के नाम से था, उसके तीन बेटे थे। तो उस व्यक्ति ने क्या किया कि एक एक प्लॉट जो है ना तीनों को दे दिए। ये ए व्यक्ति को मिल गया, ये बी व्यक्ति को मिल गया, ये सी व्यक्ति को मिल गया। अगर कम ज़्यादा है तो हो सकता है कि पैसा वैसा दे करके जो है उसको मैनेज कर लिया गया हो, या फिर और भी इसी तरह के बहुत सारे कंडीशन हो सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ कि भाई लिखित बंटवारा नहीं हो पाया। जो ए है वो यहीं पर रहने लगा, खेतीबाड़ी करने लगा, ठीक है, यहीं पर वो बस गया। बी बी जो है यहाँ पर बस गया, सी जो है यहाँ पर बस गया। इन लोग पास कोई लिखित बंटवारा नहीं है, maukhik batwara पर सब कुछ चल रहा है। और इस तरह से maukhik batwara जो है ना बहुत तरह के हो सकते हैं। हो सकता है कि एक ही प्लॉट हो, ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो है उन लोग आपसी सहमति के द्वारा बंटवारा कर लिए हो, लेकिन मौखिक रूप से। मान के चलिए यहाँ पर चार भाई हैं तो चारों ने बंटवारा कर लिया, लेकिन मौखिक रूप से, लिखित नहीं हुआ है। तो इस तरह के यहाँ पर बहुत सारे कंडीशन उत्पन्न होते हैं। तो आखिरकार ऐसी स्थिति में किस तरह से सर्वे होगा? दोस्तों मैं एक चीज आपको स्पष्ट बता देता हूं कि अगर आप जो भी बंटवारा, अगर maukhik batwara है, अगर उसको आप लिखित बंटवारा में बदलेंगे तो बहुत बेहतर होगा और दाखिल खारिज भी हो जाएगा आसानी से। यानी सौ रुपया के स्टाम्प पेपर पर क्या करना पड़ता है, ये सौ रुपया का स्टाम्प पेपर रहेगा, ठीक है, सौ रुपया का स्टाम्प पेपर रहेगा। मान के चलिए तीन हिस्सेदार हैं, ठीक है, तो तीनों हिस्सेदारों का जो है यहाँ पर डेटा रहेगा, भाई कहाँ से बिलोंग करते हैं, सारी चीजें यहाँ पर दर्शाई रहेंगी, ठीक है। जमीन का विवरण रहेगा कि भाई किनके नाम से है, वंशावली इसमें बनाया जाएगा। साथ में जो आखिरकार बंटवारा के माध्यम से जो ए बी सी को मिला है, भाई कितना एरिया मिला है, कौन सा प्लॉट में मिला है, उसका चौहद्दी क्या है, चौहद्दी बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है सौ रुपया के स्टाम्प पेपर पर एक सहमति बंटवारा बन जाता है या फिर पंचनामा बंटवारा बन जाता है। गवाह मतलब पंचों का साइन रहेगा, अगर तीन हिस्सेदार हैं तो तीनों का साइन रहेगा, ठीक है। एकदम बहुत सिंपल है, बोल रहा हूं, समझ में आ रहा है ना आपको, ठीक है। मतलब तीनों का डेटा यहां पर डाला जाएगा, ए बी सी कौन है भाई, तीनों का डेटा रहेगा, संपत्ति का विवरण रहेगा और किस तरह से बंटवारा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर पूरा जो है सो ये लिखा हुआ रहेगा और टर्म्स एंड कंडीशन भी लिखे रहेंगे कि भाई ए को जो जमीन मिला है बंटवारा के माध्यम से उसमें बी और सी को आपत्ति नहीं होगा, बी को जो मिला है बंटवारा में वो ए और सी या उसके वारिस को जो है सो किसी तरह का आपत्ति नहीं होगा। तो इस तरह की कंडीशन यहाँ पर डाले जाते हैं और फाइनली बंटवारा नामा बन करके तैयार हो जाता है। इसमें तीनों का साइन रहता है, जो गवाह वगैरह है, ठीक है, उनका भी यहाँ पर साइन रहता है। अगर मान के चले सी का मृत्यु हो गया हो तो भाई उसके जो सभी बेटे हैं या बेटियां हैं जो भी हैं, ठीक है, तो उनसे साइन करवा लेना है। तो उस उस तरह से भी जो है यहाँ पर एक सहमति बंटवारा या पंचनामा बंटवारा बन के तैयार हो जाएगा और फिर जो है इसका आप म्यूटेशन करवा सकते हैं, ठीक है, तीनों के नाम से यहाँ पर खाता खुल जाएगा और फिर सर्वे अगर होता है तो बहुत सुविधाजनक रहेगी, ठीक है, चीज समझ आई। तो ये एक मतलब अच्छी बात थी जो मैंने आपको बता दिया। अब दोस्तों यहाँ पर चलते हैं कि भाई अगर maukhik batwara हुआ है और सर्वे हो रहा है, वैसे कंडीशन में क्या होगा, कुछ रियायत दी जाएगी या फिर नहीं दी जाएगी। तो यहाँ पर सुनिए दोस्तों, सबसे पहला कंडीशन यहाँ पर हम लेकर आए हैं कि maukhik batwara के बाद उत्पन्न विवाद की स्थिति में, मान के चलिए maukhik batwara हो गया है लेकिन बाद में जो है विवाद उत्पन्न हो गया, मतलब देखिए maukhik batwara जब तक चल रहा था चल रहा चल, चल रहा था, ठीक है, लेकिन बाद में किसी ने अड़चन डाल दिया, वह क्षेत्रफल वगैरह का वेरिफिकेशन होने लगा, मान के चलिए दो हिस्सेदार हैं, किसी को थोड़ा सा कम मिल गया था, किसी को ज़्यादा मिल गया था, क्योंकि maukhik batwara में क्या होता है कि सहमति, अब सोचिए maukhik batwara क्यों हुआ होगा, ठीक है, लोगों में आपसी संबंध जो है ज़्यादा होगा, भाईचारा की भावना ज़्यादा होगी, इसीलिए maukhik batwara से काम हो गया। लेकिन ये चीज़ बाद में अगर बाद में सामने आती है और किसी को कम ज़्यादा होता है तो फिर वहाँ पर विवाद उत्पन्न हो जाता है, ये चीज़ आप जानते ही हैं, ठीक है। तो वैसे कंडीशन में क्या होगा, तो दोस्तों यहाँ पर साफ स्पष्ट लिखा गया है कि maukhik batwara पर आपस में सहमति हो तो सभी हिस्सेदारों के नाम से खाता खुलेगा, यदि विवाद हो तो सभी कब्जाधारियों के नाम से एक खाता खुलेगा। मतलब मान के चलिए कि एक प्लॉट है या दो प्लॉट है, maukhik batwara हुआ है, अगर वहां पर विवाद की स्थिति नहीं है तो फिर जो maukhik batwara है उसके आधार पर अलग अलग रैयतों के नाम से खाता खुल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। परंतु अगर वहां पर विवाद खड़ा होता है, चार हिस्सेदार हैं, किसी एक हिस्सेदार ने अड़चन डाल दिया, दो हिस्सेदार ने अड़चन अड़चन डाल दिया, मतलब किसी तरह का विवाद वहां पर उत्पन्न हो रहा है maukhik batwara में। अब लिखित तो है नहीं, मौखिक में क्या है, मुंह के माध्यम से अगर आदमी सब सहमत है तो ठीक है, और कहीं एक गड़बड़ाया तो फिर मामला गड़बड़ा जाएगा। तो फिर वैसे कंडीशन में मान के चलिए तीन हिस्सेदार हैं, तो भाई तीनों हिस्सेदार का जो है संयुक्त खाता खुल जाएगा एक, ठीक है, संयुक्त खाता खुल जाएगा एक ही में, ठीक है। अगर दो प्लॉट है, तीन प्लॉट है, जो भी है, एक खाता नंबर रहेगा, तीनों का नाम रहेगा, जो भी उसमें प्लॉट नंबर पड़ रहे हैं वो रहेगा, सिंपली उसका हो जाएगा। बाद में वो लोग अपना बंटवारा वगैरह करके फिर दाखिल खारिज सब कराते रहेगा, ठीक है। लेकिन वो अच्छी बात नहीं है। अगर बंटवारा हो जाता है, फिर अपना अपना नाम से नक्शा भी कट जाता है, खतियान अलग अलग बन जाता है, तो बेहतर रहेगा भविष्य के लिए, इसको भी समझना चाहिए, ठीक है। तो ये कंडीशन आप समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए दूसरा कंडीशन पर आते हैं। यदि कब्जाधारी में, यानी जो जमीन पर कब्जा किए हुए है, ठीक है, मौखिक बंटवारे से भूमि प्राप्त की हो, ऐसी स्थिति में क्या उसके नाम से खाता खुलेगा? तो यहां पर यदि आपसी सहमति से मौखिक बंटवारा हो तो बंटवारा करने वाले का शांतिपूर्ण पूर्ण दखल कब्जा हो और भूमि रैयती खाते की हो और खतियानी रैयत के ये बंटवाराधारी वंशज हो तो प्रत्येक के नाम से रैयत का खाता खुलेगा। अगर जमीन एकदम फ्रेश है, ठीक है, और मौखिक बंटवारा हुआ है, तो भाई जिसके नाम से हुआ है या उसके वंशज हैं जो भी है, खाता खुल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। मतलब एक ही चीज़ है, कोई ऐसा यहाँ पर नया नया चीज़ नहीं मिलने वाला, बस थोड़ा थोड़ा जो है जुड़े हुए हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर दोस्तों देखिए, भूमि पर बंटवारा एवं कब्जा का विवाद है जो न्यायालय में लंबित है। यदि भूमि रैती है तो मूल भूधारी एवं अथवा उनके सभी वंशजों के नाम से संयुक्त खाता खुलेगा। क्या बोला गया? भूमि पर बंटवारा एवं कब्जा का विवाद है। अगर बंटवारा संबंधित अगर विवाद है या कब्जा का विवाद है तो न्यायालय और न्यायालय में लंबित है, तो वैसी कंडीशन में क्या होगा? यदि भूमि रैती हो तो मूल जो भूधारी है, उस जमीन का जो मूल जो व्यक्ति है उसके नाम से खाता खुलेगा, या फिर जो उसके सभी वंशज हैं संयुक्त रूप से खाता खुलेगा। एक चीज आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है, इस चीज को नोट कर लीजिएगा आप, कि जो मौखिक बंटवारा होता है ना दोस्तों, ये जो मौखिक बंटवारा जो होता है, मौखिक बंटवारा, आप कहिएगा कि इस चीज को कोर्ट मानती ही या फिर नहीं मानती है। देखिए जो राजस्व न्यायालय है, राजस्व न्यायालय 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 आपको जो है ना मौखिक बंटवारा करने के लिए कभी रोकेगा नहीं, ठीक है, मतलब कि रोकेगा नहीं, रोकेगा नहीं। लेकिन यह भी बात है, रोक तो नहीं रहा है, वो बोल रहा है कि भैया आप कीजिए, मौखिक बंटवारा अगर करना चाहते तो कीजिए, लेकिन यह भी बात है कि मानेगा भी नहीं, मानेगा भी नहीं। ये दोनों चीज है, यानी कि ये राजस्व न्यायालय जो है वो बीच का रास्ता अपनाए हुए है, रोक भी नहीं रहा है आपको मौखिक बंटवारा करने से और मान भी नहीं रहा है। अगर मौखिक बंटवारा होता है और बाद में न्यायालय में अगर जाता है मामला, तो फिर भाई वहाँ जो कानूनी प्रक्रिया उसके तहत बंटवारा होगी। ऐसा नहीं कि मौखिक के माध्यम से जो हुआ है उसी के माध्यम, हो सकता है कि उसी टाइप से हो जाए, लेकिन जो बंटवारा का प्रोसेस है न्यायालय में उसके माध्यम से होगा। इस बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है।
तो एक तरह से यहाँ पर सोच सकते हैं अगर राजस्व न्यायालय अगर मौखिक बंटवारा को नहीं रोक रहा है, इसका मतलब कि कहीं ना कहीं इसमें दम भी है, ऐसा नहीं कि बेदम है, है कि नहीं। तो इस चीज़ को आपको समझना चाहिए। हालांकि वो मान्य नहीं है, अगर कोई भी बदल जाता है रैयत तो फिर मामला गड़बड़ा जाता है, इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है। किसी व्यक्ति को बंटवारा कम भूमि प्राप्त हो, कम भूमि प्राप्त हो बंटवारा में, ठीक है, किंतु स्थल पर अधिक भूमि पर कब्जा हो तो क्या होगा, केवल आधारी के नाम से खाता खुलेगा। यदि सिविल न्यायालय में कोई वाद हो तो कैफियत कॉलम में इस तथ्य को अंकित किया जाएगा। देखिए ये जो चीज़ मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ ना, जो सर्वे विभाग के माध्यम से या फिर उनके जो भी छोटे मोटे जो भी कंस्टिट्यूएंट हैं वहाँ से जो चीज़ें लिख करके आई है वही चीज़ मैं यहाँ पर आपके सामने रख रहा हूँ। यहाँ पर मैं अपने से कोई वर्ड जोड़ नहीं रहा हूँ या कोई वर्ड हटा नहीं रहा हूँ, जो चीज़ है, ठीक है, सर्वे बिहार जो भूमि सर्वेक्षण विशेष सर्वेक्षण उसमें जो नियमावली है उसी चीज़ को मैं बता रहा हूँ, अलग से मैं कुछ नहीं बता रहा हूँ, इस बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो अगर बंटवारा में कम भूमि प्राप्त हो, स्थल में ज़्यादा हो, तो फिर वैसे कंडीशन में भाई सिविल न्यायालय में अगर कोई किसी तरह का विवाद, यानी अगर कोई कंडीशन पाया जाता है, कोई मामला है, तो एक खतियान में कैफियत का कॉलम होता है, अभियुक्ति का कॉलम होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसी में सब लिख दिया जाएगा, ठीक है। देखिए जो सर्वे हो रहा है उसे बंटवारा करने का अधिकार नहीं है, वो बंटवारा नहीं करेगा। जिस तरह से यथास्थिति है बस उसके आधार पर उसे खाता खोलना है, नया खतियान बनाना है, साथ में नक्शा को अपडेट करना है, बस यही चीज़ है, और क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पांचवा नंबर, खतियानी रैयत के पुत्र या पौत्र या प्रपौ या प्रपौत्र लिखित बंटवारा नहीं किए हैं, ठीक है, परंतु khanagi batwara से बटे हुए हैं और khanagi batwara से प्राप्त खेसरों पर शांतिपूर्वक दखल कब्जा है और राजस्व रसीद कटती है या नहीं कटती, दोनों स्थिति में क्या होगा, ठीक है। यानी किसी व्यक्ति के नाम से जमीन था, उसके पुत्रों में जो है khanagi batwara हुआ हो या पौत्र में हुआ हो या प्रपौत्र में हुआ हो, जो भी हुआ हो, अगर शांतिपूर्वक दखल कब्जा है या नहीं है, दोनों कंडीशन में क्या होगा। तो यदि khanagi batwara के आधार पर राजस्व रसीद कटती है या राजस्व रसीद नहीं भी कटती है और सभी फारिकान यानी सभी हिस्सेदार का शांतिपूर्वक दखल कब्जा है, उसके अनुसार जो है खेसरा पंजी का संधारण किया जाएगा, ठीक है। अगर मेन है यहाँ पर दखल कब्जा, अगर सभी रैयत जिनमें बंटवारा हुआ है अगर वो सहमत हैं तो फिर भाई खाता खुलेगा, उसके लिए आपको चिंता नहीं करना। अगर सहमत नहीं है तो फिर मामला फंसेगा, फिर उसके लिए अलग प्रक्रिया वो अपनाई जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से आपको जो है बंटवारा से संबंधित बहुत सारा क्लू निकल करके आया होगा और आप समझे होंगे कि भाई बंटवारा में एक्चुअल में हमें करना क्या है। सबसे आसान तरीका जो मैं आपको पहले बताया कि भाई आप एक सहमति बंटवारा या पंचनामा बंटवारा ये कर लीजिए तो बेहतर रहेगा, ठीक है। उसका दाखिल खारिज भी आसानी से हो जाता है, फिर खाता वगैरह भी खुल जाएगा, ठीक है। और सर्वे हो रहा है, सर्वे के दौरान भी आप खाता बंटवारा कर सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हालांकि जो वंशावली है, वंशावली भी एक तरह का समझिए कि बंटवारा को प्रस्तुत करता है, ठीक है, तो उसके माध्यम से तो खाता खुलना ही है सर्वे में, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप चीज़ों को समझे होंगे। आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।